अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है sohaib, हाजिर हूँ एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। आज की हमारी वीडियो है बेसमेंट के बारे में। बेसमेंट बनानी चाहिए या नहीं बनानी चाहिए, इसके अलावा अगर हम बेसमेंट बनाते हैं तो इस पर हमारा कितना खर्चा आएगा, आज की वीडियो में हम तफसील के साथ देखेंगे। वीडियो मुकम्मल देखिएगा ताकि आप लोगों को मुकम्मल इन्फॉर्मेशन मिल सके। और अगर हम बेसमेंट बनाते हैं तो इसका बनाने का मकसद क्या होता है, मुकम्मल तफसील के साथ डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बेसमेंट बनाने के लिए ये हम नीचे राफ्ट तैयार करते हैं जिसको हम बेस बोलते हैं। ये बेस जिसकी जिसमें हम स्टील बांधते हैं और कंक्रीट करके, जैसे हम लेंटर नहीं डालते, सेम एज it हम स्टील बांध के राफ्ट तैयार कर लेते हैं। और फिर हम जितना एरिया हमें बेसमेंट के लिए रिक्वायर होता है उतने एरिया पे हम अपना ये पर्दी भरते हैं। अगर हमें दो रूम्स चाहिए, वाशरूम चाहिए, जो भी चाहिए, तो हम ये पर्दी भरते हैं साइड में। तो ये आप देख सकते हैं अभी पर्दी की जो शटरिंग वगैरह है वो लगी हुई है, बीच में सरिया वगैरह बन चुका है, तो अभी जस्ट इसकी कंक्रीट होनी है तो हमारी जो पर्दी हैं वो रेडी हो जाएंगी। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि बेसमेंट पर जो हमारा ख़र्चा आएगा पर स्क्वायर फीट के हिसाब से, वो हमारा तकरीबन 2000 स्क्वायर फीट पर स्क्वायर फीट ख़र्चा आएगा। 2000 रुपये पर स्क्वायर फीट अगर हम बेसमेंट तैयार करते हैं उस पर हमारा ख़र्चा आएगा। बेसमेंट तैयार करने का मकसद यही होता है कि हमें एक एक्स्ट्रा रूम मिल जाता है नीचे, जिन रूम्स को हम as a office, as a prayer room या स्टोर रूम्स, या हम अगर पूरा घर भी बेसमेंट में नीचे बनाना चाहें तो वो भी हम प्लान कर सकते हैं। तो बेसमेंट का ख़र्चा तो ज़रूर होता है, लेकिन आम जो हम ऊपर बिल्डिंग बनाते हैं उससे ज़्यादा ख़र्चा हमारा होता है बेसमेंट पे पर स्क्वायर फीट के हिसाब से। आम हमारा जो ऊपर ख़र्चा आता है वो तकरीबन 16 से 1700 रुपये पर स्क्वायर फीट ग्रे स्ट्रक्चर का ख़र्चा आ जाता है, लेकिन बेसमेंट का हमारा तकरीबन 2000 रुपये पर स्क्वायर फीट ग्रे स्ट्रक्चर का ख़र्चा आता है। इसके अलावा बेसमेंट के लिए आप लोगों ने जो seepage की प्रॉब्लम है उसका ख़ास तौर पर बंदोबस्त कर लेना है। आजकल मार्केट में एक नई चीज़ आई है जिसको हम बिचोमीनियस शीट बोलते हैं, जो कि बेसमेंट की पर्दी की साइड पे लगाई जाती है ताकि जो हमारी सेम है वो अंदर ना आए। बिचोमीनियस शीट जो होती है वो एक बिचुमन से ही तैयार की हुई एक शीट है जिसको हम लुक बोलते हैं। वो प्रॉपर एक शीट तैयार की गई है जिसको हम बेसमेंट की पर्दी के इर्द गिर्द लगा देते हैं और सेम हमारी अंदर नहीं आती। जब ये शीट नहीं होती थी तो हम पर्दी को चारों साइड से प्लस्तर करते थे, प्लस्तर करके हम उसके ऊपर चिप्स कर देते थे ताकि जो हमारी जो सेम है वो अंदर ना आए। ख़ास तौर पर आप लोगों ने बेसमेंट तैयार करवाते वक्त जो पॉइंट्स का ख्याल रखना है उनमें से एक अहम पॉइंट आप लोगों का सेंट्री का निज़ाम है, पानी के ऊपर निकालने का बंदोबस्त। इसके अलावा अगर आप लोग वाशरूम तैयार करवाते हैं उसका जो पानी है उसको ऊपर निकालने के लिए आप लोगों का प्रॉपर निज़ाम होना चाहिए और किसी माहिर कारीगर से आप लोगों ने अपना जो बेसमेंट का सेंट्री का काम है वो करवाना है। इलेक्ट्रिसिटी का जो काम है वो इतना आ, मुश्किल नहीं होता, वो हो जाता है बेसमेंट में, लेकिन ख़ास तौर पर सेंट्री का जो बंदोबस्त है वो आप लोगों ने अच्छे तरीके से करना है। इसके अलावा आजकल दौर आजकल के दौर में जो आप लोगों का बेसमेंट तैयार करने पर ख़र्चा आएगा वो तकरीबन दो हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट आएगा ग्रे स्ट्रक्चर का। इसमें फिनिशिंग अभी शामिल नहीं, सिर्फ ग्रे स्ट्रक्चर का आप लोगों का दो हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट खर्चा आएगा। तो ये थी हमारी आज की वीडियो बेसमेंट के ऊपर। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। इसके अलावा अगर आप लोगों का कोई ख़ास क्वेश्चन हो या किसी ख़ास स्पेसिफिक टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हो तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, मैं उस पर भी एक अलग से वीडियो बना दूंगा। इसके अलावा बिल्डिंग के मुतालिक अगर आप लोगों का कोई भी क्वेश्चन हो तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप लोगों को आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल सके। इंशाल्लाह अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।